सब्सक्राइब कीजिए paritoshtechnical चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम परितोष है और आप देख रहे हैं paritoshtechnical. तो चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों, मेरे पास बहुत सारा कमेंट्स आता है कि हमें एक बढ़िया वायर्ड ईयरफोन लेना है तो हमें कौन सा लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत लोग ये बोलते हैं कि भाई हमने नया मोबाइल मंगाया है और बॉक्स के अंदर में हमें ईयरफोन नहीं मिला है तो हमें परचेज करना है, तो हमें बताइए कि यहाँ पर सबसे बढ़िया वायर्ड ईयरफोन कौन सा होना चाहिए, कौन सी कंपनी का बेस्ट वायर्ड ईयरफोन है। तो दोस्तों, यहाँ पर हमारे पास SONY का और वन मोर का प्रीमियम वायर्ड ईयरफोन है। तो यहाँ पर जो SONY का है ये है MDR-EX150AP और यहाँ पर ये इनर हेडफोन है विथ माइक, 899 रुपये में आता है, ऑलमोस्ट 900 रुपये में। और मैं इसे 6 महीने से यूज़ कर रहा हूँ। काफ़ी बढ़िया ये वायर्ड ईयरफोन है, SONY की तरफ से आता है, ब्रांडेड है। और यहाँ पर हमारे पास जो दूसरा ईयरफोन है ये है one more piston fit earphone with mic और 720 रुपये में ये अवेलेबल है। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है और मैं इसे 1 साल से यूज़ कर रहा हूँ। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि अगर आप एक बढ़िया वायर्ड ईयरफोन लेने की सोच रहे हैं जिसकी प्राइस अच्छी हो, ब्रांडेड हो, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशन टाइमली मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि ये दोनों वायर्ड ईयरफोन कैसे हैं दोस्तों। तो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे one more piston fit earphone with mic. 720 रुपए में ये अवेलेबल है अमेजॉन इंडिया के ऊपर से, आप इसे परचेज कर सकते हैं। और मैं इसे काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले बात करूँगा हमारे मेन ईयरफोन की। यहाँ पर जो ईयरफोन है डायनेमिक ड्राइवर के साथ में आता है और यहाँ पर डुअल लेयर का कोटिंग किया गया है जो कि आपको पावरफुल बेस और साउंड प्रोवाइड करता है। ये जो हमारा ईयरफोन है 45 डिग्री एंगल पे रखा गया है, तो यहाँ पे जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा टिल्ट हो जाती है और यहाँ आपके कानों में काफ़ी बढ़िया से फिट हो जाता है। तो अगर आप इसे पहन करके 4-5 घंटे यूज कर रहे हैं तो आपके कानों में पेन नहीं होता है और आपके कानों में काफ़ी बढ़िया से फिट हो जाता है। ये जो हमारे ईयर टिप्स हैं ये भी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और कंफर्ट है, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। और यहाँ पर जो डिज़ाइन है, जैसा कि आप देख रहे हो, वन मोर की आपको दोनों में ही ब्रांडिंग दी गई है और यहाँ पर डायमंड कट फिनिश आपको दिया गया है एल्युमिनियम फॉर्सेट बॉडी के साथ में। तो यहाँ पर जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा सॉलिड हो जाती है क्योंकि यहाँ पर एल्युमिनियम फॉर्सेट बॉडी बनाया गया है जो कि देखने में काफ़ी बढ़िया लगता है और डायमंड कट फिनिश के साथ में आता है। और यहाँ इसके नीचे आप देख सकते हो SR tube का यूज किया गया है, जिससे जो वायर है उसको काफ़ी बढ़िया प्रोटेक्शन मिल जाता है और आप इसे रफ यूज कर रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर जो वायर है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट आपको दिया गया है। और ये जो हमारे ईयरफोन है, यहाँ पर राइट और लेफ्ट यहाँ पर दोनों में ही आपको माइक दिया गया है। तो यहाँ पर जो माइक्रोफोन है, यहाँ पर जब आप सामने वाले से बात करोगे तो सामने वाले को आपकी जो आवाज़ है वो काफ़ी बढ़िया से सुनाई देने वाली है। यहाँ पर जो वायर है ये काफ़ी बढ़िया वायर आपको दिया गया है, सॉफ्ट एंड कंफर्ट वायर आपको मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। 1.5 मीटर का आपको वायर मिल जाता है। और यहाँ पर जो क्वालिटी यूज की गई है, केवलार फाइबर और कॉपर का यूज किया गया है, तो यहाँ पर जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया हो जाती है। और केवलार फाइबर और कॉपर है तो आप ये समझिए कि यहाँ पर जो वायर है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। और यहाँ पर कॉपर का यूज किया गया है, जो साउंड है वो आपको काफ़ी बढ़िया मिलने वाली है। और यहाँ नीचे में आप देख सकते हो जो हमारा 3.5 mm पिन है ये एल शेप में आता है और गोल्डन प्लेटेड है। तो यहाँ पर भी जो क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया रखी गई है, क्योंकि एल शेप है तो ये जो हमारा 3.5 mm जो हमारा पिन है ये जल्दी ख़राब नहीं होने वाला है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पर भी SR tube का यूज किया गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। तो यहाँ पर जो वायर है उसको ध्यान में रखा गया है कि जब आप रफ यूज़ कर रहे हैं तो आपका जो वायर है वो जल्दी ख़राब नहीं हो जाए। और यहाँ पर जो बटन्स आपको मिलते हैं तो यहाँ पर सामने में एक बटन आपको दिया गया है मीडिया को कंट्रोल करने के लिए और बैक में आपको माइक्रोफोन दिया गया है। ओवरऑल यहाँ पर जो वन मोर पिस्टन फिट है जो हमारा ईयरफोन, इसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और मैं काफ़ी दिनों से यूज कर रहा हूँ। काफ़ी बढ़िया ये वायर्ड ईयरफोन है जो कि वन मोर पिस्टन की तरफ से आता है। और ये जो बटन है तो यहाँ पर इसे यूज करके आप कॉल्स ले सकते हैं, कॉल को आंसर कर सकते हैं, कॉल को डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर सॉन्ग्स को प्ले कर सकते हैं, पॉज कर सकते हैं। और ये जो बटन है जब आप इसे लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर गूगल असिस्टेंट को एक्टिवेट कर पाएंगे। ओवरऑल यहाँ पर क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है 720 रुपये में। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे Sony MDR-EX150AP। ये जो ईयरफोन है मैं इसे 6 महीने से यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पर ये 899 रुपीज़ में अवेलेबल है अमेजॉन इंडिया के ऊपर में। सोनी की ब्रांडिंग है और यहाँ पर इसकी क्वालिटी अच्छी है। 9 mm का ड्राइवर यूनिट यहाँ पे यूज किया गया है, पावरफुल बैलेंस साउंड के साथ में आता है। तो यहाँ पर इसकी जो बेस है वो आपको अच्छी दी गई है, कंफर्टेबल फिट के साथ में आता है। और ये जो हमारे ईयरबड्स हैं ये भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हैं। यहाँ पे डिज़ाइन आप देख सकते हैं, सोनी की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है और यहाँ पर इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है बढ़िया है, शाइनी मेटलिक फिनिश के साथ में आता है, काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। और यहाँ पर जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा टिल्ट दिया गया है, 40 डिग्री एंगल का आपको डिज़ाइन दिया गया है, तो आपके कानों में ये काफ़ी बढ़िया से फिट हो जाता है। यहाँ पर जो ईयरफोन है इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है आपको अच्छी दी गई है और काफ़ी बढ़िया है। वायर की बात करें तो यहाँ पर वायर आपको सॉफ्ट है, कंफर्टेबल है। 1.5 मीटर का आपको वायर दिया गया है और यहाँ पर भी केबलार कॉपर का यूज किया गया है वायर में। तो यहाँ पर जो साउंड क्वालिटी है वो आपको क्रिस्प और अच्छी दी गई है, बढ़िया यहाँ पे आपको वायर दिया गया है, सॉफ्ट एंड कंफर्टेबल है। यहाँ पे आपको बटन दिया गया है और इसके पीछे में आपको माइक्रोफोन है, तो इस बटन से आप मीडिया को इजीली कंट्रोल कर सकते हैं, म्यूजिक को प्ले कर सकते हैं, पॉज कर सकते हैं, कॉल को आंसर कर सकते हैं, डिसकनेक्ट कर सकते हैं। और ये जो बटन है इसे अगर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आप गूगल असिस्टेंट को एक्टिवेट कर पाएंगे। और यहाँ पे जो हमारा 3.5 mm जो पिन दिया गया है तो एल शेप में मिल जाता है और गोल्डन प्लेटेड है। और यहाँ पर ऐसा ट्यूब का यूज किया गया है तो यहाँ पर वायर आपका खराब होने वाला नहीं है क्योंकि एल शेप है। और यहाँ पर 3.5 mm जो पिन है ये भी गोल्डन प्लेटेड है, तो यहाँ पर क्वालिटी आपको बहुत ही बढ़िया दी गई है। अब दोस्तों यहाँ पर दोनों ही ईयरफोन में हम यहाँ पर प्ले करेंगे एक एक म्यूजिक और आपको यहाँ पर बताएंगे कि यहाँ पर इसकी बेस क्वालिटी कैसी है, यहाँ पर आपको म्यूजिक कैसा दिया गया है, साउंड क्वालिटी कैसी है, ताकि आपको पता चल सके। और दोनों ही ईयरफोन रफ एंड टफ है, ब्रांडेड है। तो यहाँ पर अभी मैं आपको सुनाने वाला हूं दोनों में एक एक म्यूजिक, ताकि आपको पता चल सके कि इसकी साउंड क्वालिटी और बेस कैसी है।
Those medical pills are pushing me over. I give my fill 3 times a day. These ethanol fumes won't make me sober. One flame to take the pain away. I caught you lighting matches in the back room. Haters look mad when they pass you. Let's talk about round when it's past two. Raise your glass to no. You don't gotta fight alone. Alone.
Oh, you came and tucked your way into my heart. Oh, you look at me in ways I never loved. With you, I know that this is all, so I don't need to take it slow. If you want me, then I believe that there's a simple remedy.
We don't need no miracle.
बात करें अगर यहाँ पर म्यूजिक की तो वन मोर पिस्टन मैं एक साल से यूज कर रहा हूँ और यहाँ पर जो बेस है वो आपको काफ़ी ज़बरदस्त दिया गया है। जो वोकल्स हैं वो भी एकदम क्लियर और क्रिस्टल हैं। 100% वॉल्यूम में भी यहाँ पर जो वोकल्स है वो काफ़ी बढ़िया रहता है, चाहे आप यहाँ पर कोई भी म्यूज़िक प्ले करें। और यहाँ पर जो साउंड क्वालिटी है वो भी आपको अच्छी दी गई है और यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन भी काफ़ी बढ़िया से काम करता है। तो यहाँ पर 720 रुपये में काफ़ी बढ़िया ये ईयरफोन है जो कि वन मोर पिस्टन फिट है और ये इनका अवार्ड विनिंग ईयरफोन है, तो आप ये ले सकते हैं। काफ़ी बढ़िया मुझे लगता है और मैं इसे एक साल से यूज़ कर रहा हूँ। ओवरऑल यहाँ पर इसकी क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त है दोस्तों। SONY का जो MDR-EX150AP है यहाँ पर म्यूज़िक के लिए काफ़ी ज़बरदस्त है। यहाँ पर जो बेस है वो आपको ज़बरदस्त दिया गया है। यहाँ पर आप कोई भी म्यूज़िक प्ले करेंगे तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है। बेस यहाँ पे अच्छा है, जैसा कि हमारे इंडियन यूजर को पसंद आता है। वोकल्स एकदम क्लियर और क्रिस्टल आपको दिए गए हैं और यहाँ पर जो इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन है वो भी काफ़ी बढ़िया से काम करता है। इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर अगर आप रफ एंड टफ के लिए एक बढ़िया वायर्ड ईयरफोन लेना चाहते हैं तो SONY का MDR-EX150AP काफ़ी बढ़िया है। थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, 900 रुपये में आता है, लेकिन क्योंकि ब्रांडेड है तो यहाँ पर क्वालिटी आपको काफ़ी ज़बरदस्त दिया गया है और यहाँ पर ये काफ़ी बढ़िया से काम करता है। 4-5 घंटे 6 घंटे आप इसे कंटिन्यू पहन के गेम खेल रहे हैं, गाने सुन रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपके कानों में पेन नहीं होता है। तो यहाँ पर 900 रुपये में एक ब्रांडेड काफ़ी बढ़िया ये SONY का MDR earphone है, तो आप इसे ले सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया है कि अगर आप एक बढ़िया वायर्ड ईयरफोन लेने की सोच रहे हैं जो कि ब्रांडेड हो और चीपेस्ट हो, तो यहाँ पर SONY का MDR-EX150AP काफ़ी बढ़िया ईयरफोन है। 900 रुपये में आता है, थोड़ा सा महंगा क्योंकि ब्रांडेड है, SONY की यहाँ पे ब्रांडिंग है। तो यहाँ पर जो ईयरफोन है काफ़ी बढ़िया है और मैं इसे 6 महीने से यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पर अभी तक क्वालिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। मैं इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और यहाँ पर जो वन मोर पिस्टन फिट है ये भी एकदम rough and tough wired earphone है, ब्रांडेड है और अवार्ड विनिंग इनका ये प्रोडक्ट है, तो आप इसे भी ले सकते हैं। एक साल से मैं इसे यूज कर रहा हूं और अभी तक मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। और यहाँ पर 720 रुपये में काफ़ी बढ़िया ये वायर्ड ईयरफोन है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको कंफर्म कर दिया है कि अगर आप कोई नया मोबाइल लेते हैं, बॉक्स में वायर्ड ईयरफोन नहीं मिलता है, तो आप वायर्ड ईयरफोन लेना चाहते हैं अपने लिए, तो आप इन दोनों में से कोई एक ले सकते हैं। दोनों का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों अच्छा लगा है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशन टाइमली मिल जाए। तो बस दोस्तों मैं परितोष नथानी साइनिंग ऑफ।